हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी लोग? तो दोस्तों आज हम भारतीय संविधान की क्लास शुरू करने जा रहे हैं। तो देखिए भारतीय संविधान की एकदम बिल्कुल शुरू से हम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं भारतीय संविधान को जनक कौन है, यानी कि पिता किसे माना जाता है, भारतीय संविधान का पिता। भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो देखिए भारतीय संविधान के जनक या पिता बोलते हैं उनको, वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। ठीक है, और एक क्वेश्चन ये आता है कि हमारा भारतीय संविधान कब बन के तैयार हो गया था, यानी संविधान तैयार कब हो गया था? तो ये बन के तैयार हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और ये लागू कब हुआ गया था, यानी लागू पूछ ले तो लागू हुआ था ये 26 जनवरी 1950 को। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। तो चलिए हम अब भारतीय संविधान को शुरू करते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें कितने लेसन हैं, यानी कि कितने भाग हैं, कितने अनुच्छेद हैं। तो देखिए एक बुक के तौर पे हम समझ लेते हैं इसको, जैसे कि एक बुक होती है, है उस बुक का नाम क्या है, संविधान। ठीक, बुक का नाम मान के चलो संविधान है, और उसमें लेसन होते हैं। बुक के अंदर क्या होता है, लेसन। ऐसे ही इस संविधान में भाग हैं। ठीक है, और आगे आता है एक टॉपिक, जैसे कि नाम होते हैं उसमें, कि बुक के अंदर पहले लेसन होता है, फिर उसके अंदर टॉपिक यानी पाठ के नाम होते हैं, वो टॉपिक के नाम। तो जैसे कि हम एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं, जैसे कि मूल अधिकार है, हैं, और नागरिकता है आदि, ये हो गए। ठीक है, और एक होते हैं ना पेज नंबर, यानी पेज नंबर। तो पेज नंबर के तौर पे हम इसमें क्या याद रखेंगे, अनुच्छेद, कि इसमें कितने अनुच्छेद हैं। ये बिल्कुल बेसिक जानकारी है। तो देखिए भारतीय संविधान हो गया, ये एक बुक हो गई, इसमें भाग कितने हैं, भाग देखो इसमें बाईस हैं। ठीक है, भाग बाईस हैं। ये मैं मूल संविधान की बात कर रहा हूँ, जो अमेंडमेंट होंगे हम उनको आगे पढ़ेंगे, ये मैं केवल मूल संविधान की बात कर रहा हूँ। और टॉपिक मैंने बताई दिया, जैसे मूल अधिकार, नागरिकता, संघ एवं क्षेत्र वगैरह वगैरह। तो देखिए ये अनुच्छेद यानी पेज नंबर जो होते हैं इसमें कितने हैं अनुच्छेद, अनुच्छेद हैं इसमें तीन सौ पचानवे। ये मूल संविधान की बात है, ठीक है, मूल यानी कि जब बन के तैयार हुआ था, ठीक है, ये मूल संविधान की बात है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि ये हमारा पहले पार्ट को, जैसे इसमें भाग कितने हैं, भाग हैं इसमें बाईस, तो हम पहले भाग को देख लेते हैं पहले। चलिए देखिए पहला भाग हम देख लेते हैं, भाग वन। ये मेरी पहली वीडियो है, मैं इसको सारे भागों को पढ़ाऊंगा एकदम अच्छे से। तो पहली वीडियो है, प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, और लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा, आपको कंटेंट है जो एकदम ए वन मिलेगा। <clears throat> तो देखिए जो ये भाग वन है इसका नाम क्या है, इसका नाम है संघ एवं उनके क्षेत्र। इस भाग का नाम क्या है, संघ एवं उनके क्षेत्र। और ये कितने पेज नंबर से कितने पेज नंबर है, मतलब कि कितने अनुच्छेद से कहाँ तक है, तो अनुच्छेद एक से लेकर चार तक है। ये हमारी जो एक किताब है संविधान, उसमें पहला भाग है, पहले भाग का नाम है संघ एवं उनके क्षेत्र। तो उसमें स-, का अनुच्छेद हैं तुम्हारे एक से लेकर चार तक के, ठीक है। तो इसमें अब हम देख लेते हैं एक एक करके कि पहला अनुच्छेद क्या कहता है। अनुच्छेद वन, अनुच्छेद वन क्या कहता है, देखिए अनुच्छेद वन कहता है कि भारत राज्यों का संघ है, यानी भारत राज्यों का संघ है, ठीक है। अनुच्छेद नंबर वन कहता है भारत राज्यों का संघ है। संघ, इसकी इंग्लिश में ध्यान रखना यूनियन, क्योंकि अब देखिए चलिए संघ भी कई प्रकार के होते हैं। जैसे कि सबसे पहले देख लेते हैं हम, इन्हीं को समझ लेते हैं। संघ को देखिए यहाँ पे एक होता है कॉन्फिडरेशन, कॉन्फेडरेशन होता है, इसको बोलते हैं हम परिसंघ, ठीक है। और एक होता है फेडरेशन, फेडरेशन यानी इसको भी हिंदी में संघ ही बोला जाता है, ध्यान रखना। अगर पेपर में आए तो इसकी इंग्लिश को चेक करना, यूनियन, ठीक है, यूनियन होता है, यूनियन जो हमारा भारत है। और अभी मैं इनका बताऊंगा कि इनके अंतर क्या क्या है। और एक होता है यूनियन, ये भी हिंदी में संघ ही कहलाता है। अब देखिए इन तीनों में फ़र्क क्या है। देखिए जो ये परिसंघ है ना, परिसंघ का मतलब ऐसा होता है कि ऐसे राज्यों का संघ जो आसानी से अलग हो सकते हैं, यानी कि ऐसे राज्यों का संघ जो आसानी से अलग हो सकते हैं। अब इसका एग्जाम्पल देखिए, यानी कि ऐसे राज्यों का संघ, जैसे कि हमारे राज्यों का संघ है, जैसे हमारे यहाँ अट्ठाईस राज्य हैं तो इनका एक संघ है, ऐसे ही राज्यों का संघ होता है, लेकिन इनमें क्या होता है कि वो आसानी से अलग हो सकते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश है, बिहार है, एग्जाम्पल के तौर पर अगर ये अलग होना चाहें तो वो अलग हो सकते हैं, ऐसे कहलाता है परिसंघ। तो इसमें यूएसए सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है, यानी अमेरिका। अमेरिका राज्यों का ऐसा संघ है कि उनके राज्य है ना, वो आसानी से अलग हो सकते हैं, कभी भी वो चाहें तो अलग हो सकते हैं अमेरिका से। और देखिए दूसरा, देखिए दूसरा है हमारा फेडरेशन, यानी कि एक एग्रीमेंट के तौर पर जुड़े होते हैं। ये एग्रीमेंट से जुड़े होते हैं, यानी कि एक एग्रीमेंट होता है इन राज्यों के बीच में कि भाई हम जुड़ रहे हैं और एग्रीमेंट कर लो साइन, और हम जुड़ रहे हैं, तो ये एग्रीमेंट के तौर पे जुड़े होते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल होता है यूएसएसआर, यानी कि पहले रूस जो यूएसएसआर था ये बहुत बड़ा था, बहुत राज्यों का संघ था, और ये कॉन्टैक्ट मतलब कि एग्रीमेंट पर जुड़े हुए थे, तो इसमें से बहुत सारे देश अलग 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 टूटे रूस में से। अब तो रूस रह गया है, फिर भी सबसे बड़ा है हमारा ये देश रूस, लेकिन इसमें से बहुत टुकड़े हुए, पहले बहुत बड़ा था यूएसएसआर। अब आते हैं देखो यूनियन पे, यानी संघ क्या है। यह आसानी से अलग नहीं हो पाते, यह आसानी से अलग नहीं हो सकते। यानी कि इसमें अगर एक बार आ गया कोई गलती से राज्य जुड़ गया तो बस हो गया, वो कभी अलग हो ही नहीं सकता। जैसे कि हमारा इंडिया है, इंडिया से कोई भी राज्य अलग हो नहीं सकता। जैसे कि 1975 में हमने, अ, सिक्किम को मिलाया था, तो उसके बाद एक और आ गया वो अब जा नहीं सकता कभी भी। इसका एक एग्जाम्पल ये है, 16 मई को, 16 मई 1975 को हमने सिक्किम को मिलाया था अपने देश में, भारत में सिक्किम को, तो वो आज तक आगे हो नहीं सकता, मतलब अलग नहीं हो सकता अब। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे राज्य ये संघ के बारे में। तो चलिए, पहला हमारा अनुच्छेद क्या कहता है कि भारत राज्यों का संघ है। अब देखिए दूसरा अनुच्छेद क्या कहता है, अनुच्छेद टू। अनुच्छेद टू कहता है कि संसद विदेशी राज्यों को मिला सकती है, यानी संसद, संसद के हाथ में पावर होती है, विदेशी राज्यों को मिला सकती है। यानी कि जैसे इसका एग्जाम्पल भी हम इसी सिक्किम से दे, दे सकते हैं। सिक्किम पहले स्वतंत्र देश था, ठीक है, इसको हमने मिला लिया, यानी स्वेच्छा से जो भी आ सकता है, आना चाहे, चीन आना चाहे या फिर पाकिस्तान का कोई भी राज्य आना चाहे, कोई भी आ सकता है, तो संसद उसको अपने उसमें मिला सकती है भारत में। ठीक है, तो देखते हैं आगे अनुच्छेद तीसरा, अनुच्छेद थर्ड। अनुच्छेद थर्ड क्या कर, क्या कहता है कि संसद किसी भी वर्तमान राज्य में परिवर्तन कर सकती है, यानी कि संसद किसी भी वर्तमान राज्य में, वर्तमान राज्य जैसे कि अभी किसी का नाम चेंज करना है या फिर अलग करना है, किसी का क्षेत्र अलग करना है, वर्तमान राज्य को राज्य में सॉरी परिवर्तन कर सकती है। और वो परिवर्तन कैसे भी हो सकता है, जैसे कि नाम का परिवर्तन भी हो सकता है, क्षेत्र का परिवर्तन भी हो सकता है। ठीक है, जैसे कि इसका एग्जांपल लेते हैं तेलंगाना। तेलंगाना को 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग करके उसका नया क्षेत्र बनाया। ठीक है, और भी बहुत सारे हैं, उत्तराखंड बना था, छत्तीसगढ़ बना था, झारखंड बना था। तो संसद किसी भी नाम या क्षेत्र को, नाम भी बहुत सारे चेंज हुए, जैसे कि उत्तरांचल बना था पहले, फिर उत्तराखंड हुआ उसका नाम, तो ऐसे नाम भी चेंज हो सकते हैं। ठीक है, अनुच्छेद चार, अनुच्छेद चार क्या कहता है?
अनुच्छेद चार कहता है कि जब संसद जब संसद अनुच्छेद दो व तीन पर काम कर रही हो, तीन पर काम कर रही हो तो राष्ट्रपति भी दखल नहीं दे सकता। इन पर काम कर रही हो तो राष्ट्रपति भी, यानी कि और तो कोई दे ही नहीं सकता, यहाँ पे राष्ट्रपति भी दखल नहीं दे सकता, दखल नहीं दे सकता। ठीक है, बस शर्त क्या होनी चाहिए? शर्त होनी चाहिए कि पचास परसेंट, पचास प्लस एक यानी इक्यावन परसेंट सीट सहमत हैं, इक्यावन परसेंट सीट सहमत हैं तो वो आराम से इस काम को कर सकते हैं। इसमें राष्ट्रपति भी दखल नहीं करेगा। तो हमारे भाग एक कंप्लीट हो चुका है पूरा। तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम भाग टू, फिर भाग थ्री। तो ये पहली वीडियो थी दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।